वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दियूरी हाल्ट से पार्ट वन में हमने आपको दिखाया था जो पीलीभीत से शाहगढ़ तक आमान परिवर्तन का कार्य होना है, उसमें जो हमारा खटीमा वाला आरओबी आ रहा है बाईपास, जो कि असम हाईवे से आएगा, उसके ठीक आगे से वीडियो की शुरुआत हम लोगों ने की थी और पहुँचे थे दियूरी हाल्ट। दियूरी हाल्ट को एक बार फिर से हम आपको दिखा दे रहे हैं, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स की मांग थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्रोच रोड आपको हमने दिखाई और किस प्रकार से यहाँ पर इधर सीढ़ियाँ बनाई गई हैं और यहाँ पर रैंप बनाया गया है। स्टेनलेस स्टील की रेलिंग्स लगाई गई हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत भी हैं, मजबूत भी हैं। और यहाँ पर जो छोटा सा टिकट घर बनाया गया है, सामने आप देख सकते हैं दियूरी हाल्ट इस पर लिखा हुआ है और पक्षियों की आकृति इस पे बनी हुई है येलो कलर में और ब्लू कलर में किस प्रकार से पेंट किया गया है, जैसे कि एक वेटलैंड होती है। यहाँ पर आसपास चूँकि वन क्षेत्र काफ़ी है, तमाम तरह के पशु और पक्षी यहाँ पर प्रवास करते हैं। इस कारण से जो पैकेज तीन है विशेषकर उसके जो हॉल्ट भी बनाए गए हैं, बाघ की तस्वीर आप देख सकते हैं एक तरफ उकेरी गई है, क्योंकि पीलीभीत टाइगर रिजर्व का यहाँ पर एरिया लगता है पास में, तो इस कारण से जो छोटे-छोटे हॉल्ट यहाँ पर बनाए गए हैं संदई और दियूरी, इसके अलावा भी जो पैकेज तीन के हॉल्ट हैं वहाँ पर भी स्टेशंस पर भी चित्रकारी काफ़ी की गई है जो कि मुझे काफ़ी पसंद आई। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेल बेड कंप्लीट है। दियूरी हॉल्ट का जो प्लेटफॉर्म है बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म बनाया गया है। नॉन इंटरलॉकिंग टाइल्स यहाँ पर लगाए गए हैं। पीछे आप देख सकते हैं वृक्षारोपण जो यहाँ पर किया गया है उसके ट्री गार्ड्स लगे हुए हैं। इधर साइड में रेल बेड के ठीक राइट हैंड साइड पर आप देख सकते हैं कंक्रीट के स्लीपर्स और रेल्स को ला करके रखा जा रहा है। ओएचई के कार्य आप देख सकते हैं, यहाँ पर मास्ट आपको दिख रहा होगा पड़ा हुआ है। इधर सामने हो जाएगी पीलीभीत जंक्शन की दिशा जो कि यहाँ से सात किलोमीटर है। और दियूरी हॉल्ट सिंगल लाइन यहाँ से निकलेगी, चूँकि प्लेटफॉर्म पर पीले रंग की पट्टी पड़ी हुई है ताकि जब भी यहाँ से कोई एक्सप्रेस ट्रेन नॉन स्टॉप वाली निकलती है तो यात्री इस पीली रेखा के पीछे रहें। जो पीली पट्टी डाली जाती है ये सुरक्षा के कारणों से दी जाती है ताकि कोई भी आदमी इसके आगे ना रहे। पीछे यहाँ पर देखिए आसपास काफ़ी हरियाली है और यहाँ पर एज सच कोई पीछे बाउंड्री वॉल या रेलिंग्स हॉल्ट पर जैसा होता है नहीं लगाई जाती हैं, तो यहाँ पर भी कोई पीछे निर्माण विशेष नहीं हुआ है। यहाँ पर काफ़ी पेड़ पौधे लगाए गए हैं आसपास और पानी भी आपको दिख रहा होगा पीछे भरा हुआ है। ये दियूरी हॉल्ट का साइन बोर्ड आ गया। साइन बोर्ड काफ़ी अच्छे लगाए गए हैं, ग्लो साइन बोर्ड्स हैं सारे जो चमकेंगे येलो कलर में। ओएचई का मास्ट आप देख सकते हैं, एक छोटा मास्ट यहाँ पर पड़ा है, सपोर्टिंग मास्ट। और अभी जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य केपीटीएल कर रही है उसमें सबसे पहले शाहगढ़ से आगे जो कार्य शुरू हुआ है पैकेज तीन के पार्ट टू में, उसमें फाउंडेशन बनाने का काम तेज़ी से किया जा रहा है पीलीभीत जंक्शन की दिशा में भी। और जितनी फाउंडेशंस पक्की बनती जा रही हैं उसके अंदर ओएचई के जो मास्ट हैं हमारे उनको डालने का काम भी तेज़ी से किया जा रहा है। बहुत सारी जगह इरेक्शन भी हो गया है, कुछ जगह अभी मास्ट डाल दिए गए हैं लेकिन इरेक्ट नहीं किए गए हैं, और कुछ जगह पे अभी सिर्फ पक्की फाउंडेशन बनी हुई है। तो ये हमारे ओएचई के जो कार्य होने हैं रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के, उसकी स्थिति है पार्ट टू में पैकेज तीन के शाहगढ़ से पीलीभीत के बीच में, जो लगभग 22-23 किलोमीटर का हमारा सेक्शन है। इसका ही कार्य सबसे जटिल है और बचा हुआ है। अभी जो वन क्षेत्र के अंदर का कार्य है वहाँ पर लाइन हटाने का काम, छोटी लाइन जो ट्रैक है वो शुरू हुआ है, लेकिन अभी कंक्रीट स्लीपर्स कुछ पड़े हुए हैं, उनको भी जेसीबी की मदद से हटाया जाएगा। और जैसा आप सब जानते हैं, पूर्व के वीडियो में भी पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि 100 करोड़ का बजट स्वीकृत हुआ है इस बार पीलीभीत शाहगढ़ अमान परिवर्तन के जो कार्य होने हैं एनईआर में, उसके लिए इज्जत नगर मंडल में तो 100 करोड़ रुपया जब आ जाएगा बजट में, तो फाइनेंशियल ईयर अप्रैल से शुरू होता है, नया वित्तीय साल, वित्तीय वर्ष जिसको हम कहते हैं तेईस चौबीस का, तो उसमें अप्रैल से आप मान के चलिए कि यहाँ पर जो कार्य अभी चल रहे हैं इसमें और तेज़ी आएगी। अप्रोच आपने देख ली दियूरी हॉल्ट की किस प्रकार से बन गई है, किस प्रकार से एंट्रेंस दी गई है, सीढ़ियाँ और रैंप यहाँ पर दिव्यांगों के लिए वो दिया गया है, हैंडपंप लगा हुआ है। और अब हम लोग चल रहे हैं दियूरी हॉल्ट से आगे माला स्टेशन की दिशा में। रेल बेड आप देख सकते हैं किनारे यहाँ पर कंक्रीट के स्लीपर्स को अभी पहुँचाया जा रहा है, साइट के ऊपर रेल्स पहुँचाई जा रही हैं और जगह-जगह जो ओएचई के कार्य चल रहे हैं या हो रहे हैं उसमें आप देख सकते हैं माला की दिशा में भी जो मास्ट हैं उनको फाउंडेशन के अंदर डाल दिया गया है। अब यहाँ पर मार्किंग की जाएगी और उसके बाद पहले छोटा वाला जो बैलस्ट होता है वो बिछाया जाएगा, जिसके बाद लेबर लगा करके ये जो स्लीपर्स हैं इनको यहाँ पर शिफ्ट किया जाएगा।
और रेल बेड के ऊपर धीरे धीरे लगाया जाएगा। एक अलाइनमेंट फिर बनना शुरू हो जाता है, रेल्स रखी जाएंगी। बाएं हाथ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बैलस्ट है वो कितना ढेर हो चुका है डंपर्स में। यहाँ ला करके इसको स्टोर किया जा रहा है, स्टॉक किया जा रहा है, डंप किया जा रहा है और यहीं से फिर रेल बेड के ऊपर ट्रैक्टर ट्रॉली की मदद से इसको स्प्रेड किया जाएगा, डाला जाएगा। जिसके बाद कंक्रीट के स्लीपर्स जो ये रखे हैं इनको बिछाने का काम तेज़ी के साथ शुरू किया जाएगा। पुल और पुलिया, यहाँ पर ये जो पुल था ये भी काफ़ी बड़ा पुल था, लेकिन अब ये पुल यहाँ पर कंप्लीट है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से रेल बेड पुल के ऊपर से आगे आ रहा है और माला स्टेशन की दिशा में हम लोग चल रहे हैं। दियूरी हॉल्ट से माला जो है लगभग पाँच किलोमीटर पड़ता है। पीलीभीत जंक्शन से लगभग बारह किलोमीटर माला है, बिल्कुल बीच में है और उतना ही आगे डिस्टेंस फिर संदई होते हुए शाहगढ़ का पड़ जाता है लगभग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और लेवल क्रॉसिंग आ गई है जिसके पास में कंक्रीट स्लीपर्स रखे हुए हैं। इधर कुछ कंस्ट्रक्शन दिखाई दे रहा है, सामने येलो कलर में पेंट हो गया है जहाँ से बूम ऑपरेट होंगे। हमारा जो फाटक ऑपरेट करेगा गेटमैन जो यहाँ पर रहेंगे ऑन ड्यूटी, उनके लिए कमरा और यहाँ पर जो व्यवस्था है वो की गई है। रेलिंग्स आप देख सकते हैं नीले कलर में यहाँ पर लगा दी गई हैं, रेलिंग्स लग गई हैं। अभी कुछ जगह पर रेलिंग्स का काम हो रहा है और इस रूट पर जितनी भी रेलिंग्स लगाई गई हैं सब इस प्रकार से लगाई गई हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी मजबूत रेलिंग्स लगाई गई हैं। येलो कलर में पीछे यहाँ पर पेंट हो गया है। अभी इस पर भी देखिए चित्रकारी कुछ दिन बाद बनती नज़र आएगी क्योंकि अभी पेंट हुआ है सिर्फ। तो रेल बेड आप देख सकते हैं किस प्रकार से आ रहा है और यहाँ पर किस प्रकार से तैयारियाँ चल रही हैं। यहाँ पर लेवल क्रॉसिंग आएगी तो इसलिए जो साइड में अप्रोच रोड आएगी कंक्रीट की सीसी रोड यहाँ पर बनाई गई है, ऊंचा पट्टा दे करके आप देख सकते हैं। फिर जब ट्रैक पड़ जाएगा तो उसी की लेवल में रोड यहाँ से निकाली जाएगी और बूम यहाँ पर लगाए जाएंगे, फाटक यहाँ पर लगेगा। तो अभी उसका कार्य होना बाकी है इंस्टॉलेशन। फिर साइड में केबल पड़ती है, उसकी खुदाई होगी सिग्नल के लिए। वो सारे कार्य जो टेक्निकल कार्य होते हैं उनकी शुरुआत होती है। ओ एच ई मास्ट यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पड़ गया है, लगा लिया गया है। तो ये पार्ट टू हम कर रहे हैं दो पार्ट्स में। पीलीभीत से शाहगढ़ का जो हमारा सेक्शन है इसमें माला स्टेशन के पहले तक हम लोग कवर करेंगे, क्योंकि वहाँ पर अभी एक पुल बन रहा है माला से ठीक पहले, तो इस कारण से उसके आगे जा पाना संभव नहीं हो पाया। लेकिन वहाँ तक का जो कवरेज है डीटेल में हम आपको दिखा रहे हैं। और चूँकि ये बहुत रिमोट एरिया है, पिछड़ा हुआ एरिया है, यहाँ पे आसपास कोई हम लोगों के सब्सक्राइबर यहाँ पर एज सच नहीं रहते हैं। कनेक्टिविटी का भी इशू है, सिग्नल्स यहाँ मोबाइल के जल्दी नहीं आते हैं, जंगल का क्षेत्र है आसपास। ये सामने जो पुल आप देख रहे हैं इसका निर्माण कार्य ज़ोर शोर से शुरू हो गया है, मशीनरी लग गई है। इसी को पार करते हुए सामने माला स्टेशन की दिशा है, ट्रैक चला जाएगा माला। यहाँ पर छोटी लाइन का पुल हुआ करता था, अब वो सब टूट टाट गया है। आप नीचे देख सकते हैं जेसीबी मशीन चल रही है। यहाँ पर सैंड बैग्स लगा दिए गए हैं, बालू के जो बोरे होते हैं रेत के। पिलर्स आगे खड़े हैं सीमेंटेड। अब इनके ऊपर यहाँ पर स्लैब पड़ेगा और पुल कंप्लीट किया जाएगा, जिसमें थोड़ा समय लगेगा, वक्त लगेगा। तो ये ब्रिज अभी बनना बाकी है, जैसे सड़ा पुल बनना बाकी है, जिसके बाद बाकी का जो रेल बेड है 95 परसेंट या 96 परसेंट अगर हम कहें कंप्लीट है। ये जो छोटे छोटे पिलर दिख रहे हैं राइट साइड, ये छोटी लाइन जाया करती थी। सामने यहाँ से कुछ दूर बाद माला स्टेशन आ जाएगा, जहाँ पर एफओबी का काम गर्डर रख दिया गया है। दो प्लेटफॉर्म्स बनेंगे, एक रन थ्रू ट्रैक रहेगा, दो लूप लाइंस रहेंगी माला स्टेशन पर। उसके पहले भी एक लेवल क्रॉसिंग पड़ती है। तो अभी आगे कार्य चल रहे हैं, धीरे धीरे गति पकड़ेंगे। अगले महीने से और कार्यों में तेज़ी आएगी और बजट मिलने के बाद अप्रैल से इन कार्यों में और अधिक गति आएगी। तो एक पूरा डिटेल में आपको हमने कवरेज करके दिखा दिया। चूँकि यहाँ से वीडियो मैनेज करके लाने पड़ते हैं, इसलिए समय लगता है। तो धैर्य रखिए और जुड़े रहिए।